मेरट के डिगरी कॉलिज में छात्रों के दो गुटों में जम कर मारपीट और फाइरिंग हुई है इस घटा में एक छात्र को गंभी चोट भी आई सूचना मिलने पर मौके पर पहुंची पुलिस ने हालात को काभू में किया और घाईलों को उप्चार के लिए अस्पतार में भरती कराया पुलिस मामले की जांच में जुटी है वही मारपीट की तस्वीरें सीसी टीवी में कैड़ दो गए यह तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं जिससे देखा जा सकता कि किस हमला वरो का जुन्ड एक छात्र पर टूटा उधर कॉलिज के प्रिंसिपल ने इस पूरे मामले पर गैर जिम्मेदाराना बयान देते हुए का कि कॉलिज में वर्चस्र की लडाई होना स्वाइभाविक है थाना स्विल लाइन चेट में एनियास कॉलेज परता है एनियास कॉलेज में आज अपरहान ये सूचना प्रात्री कि छात्रों के दो गुतों में अपस में मार्पीट और फायरी होई है मौके पर पुलिस पहुची तो राहुल मावी नामक एक छात्र है उन्होंने आकर के उनका मेडिकल कराया जा रहा है उनके तहरीव पर अभयोग पंविक्रित करके आवस्चेव दिखें